Hello everyone, welcome to onlyias और स्वागत है आपका इस वीडियो में जहां हम बात करेंगे मिसाइल क्राइसिस के बारे में। आज ही North Korea ने साउथ कोरिया के ऊपर कुछ मिसाइल्स फायर किए हैं, बदले में साउथ कोरिया ने रिटेलिएट करते हुए उनके ऊपर भी कुछ मिसाइल्स फायर किए। तो क्यों आखिर ये मिसाइल्स बार बार, North Korea तो अक्सर न्यूज़ में रहता है कि वो short range Ballistic Missiles fire करता है साउथ कोरिया के ऊपर या फिर जापान के ऊपर, तो क्या प्रॉब्लम है, क्यों ये हो रहा है और कौन सी चीज़ें हैं जो हमें पता होनी चाहिए प्रीलिम्स के लिए जो इंपॉर्टेंट हो सकती हैं, तो चलिए जानते हैं उसके बारे में। सबसे पहले जो न्यूज़ में रहा वो ये था कि एटलीस्ट दस मिसाइल North Korea ने फायर की टुवर्ड्स साउथ कोरिया, और जो ये फायरिंग किया बिल्कुल जो उनका एक समुद्री इलाका है वहाँ जो बाउंड्री लगती है उसके पास जाके गिरी। और दो आइलैंड, दो इलाके जो न्यूज़ में है जो आपको पता होने चाहिए अगर आपसे कभी पूछा गया कि वेयर are these places, जैसे सोकचो और इलियांग, तो ये दोनों जगह कहाँ पर है, तो साउथ कोरिया में है। ओलियांग एक आइलैंड है जो कि साउथ कोरिया में आता है, ये आपको पता होना चाहिए कहाँ पर है, तो बिल्कुल ही साउथ कोरिया के बॉर्डर के पास है ये, जो उनका मैरीटाइम बॉर्डर है। तो अभी देखते हैं पहले कि क्या है कोरियन पेनिनसुला, कैसा डिवीजन है, इनके बॉर्डर को क्या कहते हैं, डीएमजी यानी डीमिलिटराइज जोन क्या है और क्यों ये बार बार क्राइसिस उभर के सामने आ रही है। तो पहले देखते हैं एक मैप। ये असल में कोरियन पेनिनसुला कहते हैं इसको, यहाँ North Korea है, यहाँ साउथ कोरिया है, इधर जापान है। तो इनके बीच में एक मैरीटाइम बाउंड्री है यानी समुद्री बाउंड्री, और एक ज़मीनी बाउंड्री भी है। तो यहाँ जो North Korea उनका क्लेम है कि उनके इलाकों पे ज़बरदस्ती कब्जा कुछ हद तक साउथ कोरिया ने किया हुआ है, कुछ जापान ने किया हुआ है, तो वो लगातार इनके ऊपर हमले करते रहते हैं। और North Korea ने अपने लिए खुद का एक न्यूक्लियर प्रोग्राम भी रन किया और उनके पास एक न्यूक्लियर बॉम्ब भी है, न्यूक्लियर मिसाइल्स भी हैं। कहा जाता है कि चाइना ने North Korea को सपोर्ट किया है, उसके लिए कुछ हद तक रशिया भी शायद सपोर्ट कर रही है North Korea को। और क्योंकि साउथ कोरिया और जापान किसके अलाइज हैं, यानी ये दोनों देश यूएसए के अलाइज हैं, यूएसए इनके, इनका एक मित्र राष्ट्र है और जो उनको सपोर्ट प्रोवाइड करता है, और इन दोनों देशों के पास न्यूक्लियर वेपन्स नहीं है। अब देखिए यहाँ North Korea के पास न्यूक्लियर वेपन्स है, रशिया के पास न्यूक्लियर वेपन्स है, चाइना के पास न्यूक्लियर वेपन्स है। और North Korea ने जो न्यूक्लियर वेपन्स बनाए, कहा जाता है इससे पाकिस्तान से भी कुछ चीज़ें स्मगल की गई, चाइना ने सपोर्ट दिया। तो यहाँ दो देश ऐसे हैं जिनके पास न्यूक्लियर वेपन्स नहीं है, तो भाई इनकी प्रोटेक्शन कैसे होगी? इन्हें तो खतरा अक्सर हो सकता है कि कल को अगर North Korea ने nuclear Ballistic Missile South Korea पे छोड़ दिया तो फिर साउथ कोरिया का क्या होगा। तो इसी वजह से ये पॉलिटिक्स बहुत ज़्यादा गहराती है। तो आज जो इंपॉर्टेंट लोकेशन है वो कहानियाँ जानेंगे, लेकिन उससे पहले आपको मैं बताना चाहूँगा कि हमारा all India Scholarship Test अभिज्ञान आपको रजिस्टर करना है, जो कि सिक्स्थ ऑफ नवंबर को होने वाला है। अगर आप इस टेस्ट में अच्छा स्कोर करते हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट तक हमारे प्रारंभ फाउंडेशन कोर्स में डिस्क आपको डिस्काउंट और छूट मिल सकती है। ये स्पेसिफिकली एक Scholarship Test है जो आप ज़रूर आपको रजिस्टर करना चाहिए। आप इसके बारे में हमारे कमेंट सेक्शन में और जो हमारा नीचे पिन पोस्ट है वहाँ पर आपको इसके बारे में फॉर्म मिलेगा, जो फॉर्म आप भर के अपनी डिटेल फिल करिए और सिक्स्थ ऑफ नवंबर को ये टेस्ट ज़रूर दीजिए ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट जो स्कॉलरशिप जो हमारा टेस्ट है उसमें मिल पाए for our Prarambh foundation course. Prarambh course क्या है अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बता दूं, it is a holistic complete preparation package जिसमें आपको प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ की तैयारी कराई जाती है, जिसमें टेस्ट सीरीज़ हैं और आपके एमसीक्यूज़ हैं, क्लासेस हैं, कंप्लीट एक फाउंडेशन मटेरियल आपको मिलता है, तो आप ज़रूर चेक करिए और यहाँ रजिस्टर कर लीजिए। तो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं North Korea साउथ कोरिया के बारे में। तो North Korea के एक इलाके में इस साइड है सी ऑफ जापान, यहाँ पर है येलो सी। तो अगर आपसे पूछे which where is Yellow Sea located, is it in Indian Ocean, Atlantic Ocean, Pacific Ocean, कहाँ पर है, तो कम से कम वो क्लैरिटी आपको होनी चाहिए। North Korea की राजधानी प्योंगयांग और साउथ कोरिया की सियोल यहाँ पर सिचुएटेड है। तो ये जो एक मिलिट्री लाइन देख रहे हैं आप, इसे थर्टी एट्थ पैरेलल के पास एक डी एम जेड कहते हैं, यानी डीमिलिटराइज जोन। क्योंकि जब कोरिया में युद्ध हुआ था नाइनटीन फिफ्टीज़ में, तो North Korea और साउथ कोरिया के बीच में एक जंग सी छिड़ी थी। North Korea एक कम्युनिस्ट रिजीम थी जिसको सपोर्ट कर रहा था चाइना, और इधर साउथ कोरिया में यूएस लेड ग्रुप्स इसको सपोर्ट कर रहे थे। और बाद में जब लड़ाई लड़ी गई तो यहाँ पर इसका बॉर्डर डीमिलिटराइज जोन बनाया गया था, जो काफ़ी प्रचलित है। लेकिन अक्सर विवाद रहा है, ये ज़मीनी इलाका न्यूज़ में रहता है। डी एम जेड जब North Korea और साउथ कोरिया के लीडर्स मिले भी थे यहाँ, तो वो भी काफ़ी न्यूज़ में रहा था। लेकिन इस, इसके अलावा इनकी एक समुद्री बाउंड्री भी है, और अगर आप गौर से देखो तो यहाँ North Korea, यहाँ साउथ कोरिया इलाका उतना बड़ा नहीं है। तो North Korea को अपने आप को डिफेंड करने के लिए ऐसा कहना है कि साउथ कोरिया को सपोर्ट मिलता है यूएसए का और वेस्ट का। तो अक्सर North Korea आरोप लगाती है कि लगातार उसको खतरा है अमेरिका से, इसलिए वो चैलेंज करता रहता है कि कहीं भी अमेरिका इनके आसपास इस रीजन में अपने मिलिट्री एक्सरसाइज ना करे या अपने जो सबमरीन्स है वो ना भेजे। रिसेंटली एक न्यूक्लियर सबमरीन यूएसए की कोरिया के आसपास देखी गई थी, क्योंकि यूएसए और साउथ कोरिया एक मिलिट्री ड्रिल कर रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे थे, मिलिट्री प्रैक्टिस। तो वहाँ न्यूक्लियर सबमरीन भी इस एरिया के आसपास देखी गई। तो North Korea ने पहले ही बोला था दो दिन पहले कि they might retaliate, यानी वो इसको देख रहे हैं अपने खिलाफ खतरे की तरह। और उनके जो, उनका जो North Korea का जो प्रोग्राम है, उनके पास कई Ballistic Missiles हैं, चाहे वो के एन जीरो टू हो, के एन ट्वेंटी फोर हो। तो अगर आप देखें रेंज एक सौ पचास किलोमीटर, तीन सौ किलोमीटर ऐसी रेंज है। इनकी Ballistic Missiles शॉर्ट रेंज की मिसाइल्स होती हैं। क्यों? ताकि वो North Korea पर हमला कर सके। और कुछ लॉन्ग रेंज बढ़ाई उन्होंने ताकि वो जापान तक पहुंच सके। तो उनका क्लेम है कि उनके पास चार हज़ार किलोमीटर तक की मिसाइल है, लेकिन इस पर कभी संदेह जताया जाता है। लेकिन उनके पास पंद्रह सौ, दो हज़ार किलोमीटर तो जितनी मिसाइलें हैं उनमें से कई सक्सेसफुल कही जाती हैं। तो वो अटैक अक्सर जापान के ऊपर कभी कर दिया, कभी साउथ कोरिया के ऊपर कर दिया। तो ये कहानी है, कहाँ लोकेटेड है और खतरा इनको अमेरिका से क्यों लग रहा है, तो वो भी जान लेते हैं। अब देखिए ये है जापान, ये है साउथ कोरिया, यहाँ है North Korea. अब आप देखिए कहाँ कहाँ पे यूएस नेवी एयरफोर्स की बेस है। तो आपको साउथ कोरिया में यूएस की एयरफोर्स बेस है, यूएस की आर्मी की बेस है, जापान में है, ओकिनावा के पास है, गुआम में है। तो खतरा अक्सर North Korea को लगता है। और स्पेसिफिकली अब जब यूएस अपनी पॉलिसी चेंज कर रहा है इंडो पैसिफिक की तरफ, क्योंकि उन्हें लग रहा है कि एक मिलिट्री राइज अमेरिका चाइना को दिख रही है इस रीजन में, तो अमेरिका अपनी प्रेजेंस यहाँ और बढ़ा रहा है। तो इसी चक्कर में साउथ, साउथ कोरिया की बढ़ती कैपेसिटी, ऐसा इकोनॉमिक पावर देखते हुए उन्हें काफ़ी डर लगता है North Korea को, शायद आगे समस्या खड़ी ना हो जाए, इसलिए वो अक्सर ये अटैक करते हैं कि, कि इनके डर से कभी वो कोशिश ना करें उनके ऊपर कोई अटैक करने का या उनके रीजन में घुसने का।
ये बातें तो हो गई अमेरिका की प्रेजेंस की, लेकिन वो कुछ अटैक जापान पे भी करते रहते हैं। तो कहाँ पर जापान सिचुएटेड है वो एरिया भी देख लीजिए, ये पैसिफिक ओशन है, यहाँ पर आपका सी ऑफ जापान है, यहाँ North Korea है। तो अक्सर ये इधर मिसाइल्स पहले फायर उन्होंने किए थे आज से एक साल पहले और उससे पहले भी। ये वो बाउंड्री है इन दोनों के बीच में, Sea of Japan, Pacific Ocean, East China Sea. आपको पता है ईस्ट चाइना सी में भी अमेरिका चाइना का विवाद है, किसके साथ? जापान के साथ। तो आपको सेनकाकू आइलैंड के ऊपर विवाद ईस्ट चाइना सी में है, साउथ चाइना सी में नाइन डैश लाइन का विवाद है। वो सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अभी जो प्रेजेंट क्राइसिस में एक जगह बहुत फेमस हुई वो है northern limit line. Northern limit line असल में जैसे ये एक मिलिट्री जोन है, यहाँ जो एक वो जो एक लाइन खींची गई है सीमा जिसके दोनों तरफ दोनों देश हैं। इसके अलावा ये वो समुद्री इलाका है जहाँ पे मैरीटाइम बॉर्डर है, और ये नॉर्दर्न लिमिट लाइन वो लिमिट है जो करता है कि भाई इसके इस साइड North Korea का इलाका है, उधर साउथ कोरिया का इलाका है। ये है North Korea का, ये है साउथ कोरिया का। लेकिन कोरिया जो North Korea, उसका कहना है कि गलत है और उनका क्लेम है कि भाई ये इलाके सारे हमारे हैं। ओरिजिनली जो लाइन नॉर्दर्न लिमिट लाइन जाती है ऐसे जाती है, यहाँ तक नॉर्दर्न कोरिया की लिमिट आती है मैरीटाइम बाउंड्री में। लेकिन उनका क्लेम है कि ये जो आइलैंड है शोंगशेंग आइलैंड, डैंगशोंग आइलैंड, वो सारे उनके अंदर है। तो वो अपना क्लेम यहाँ रेड लाइन जो देख रहे हो यहाँ तक आता है। उनका कहना है यहाँ तक ऐसी सीमा आती है और फिर ये मिलिट्री जोन इस साइड करके जाओ, लेकिन ऐसा है नहीं। और क्योंकि साउथ कोरिया के पास न्यूक्लियर वेपन नहीं है इसलिए वो यूएसए के न्यूक्लियर अम्ब्रेला के अंदर आते हैं, यानी यूके यूएसए को सपोर्ट करता है अमेरिका अगर उनके ऊपर कभी न्यूक्लियर अटैक होता है तो। और इसी चक्कर में North Korea की अगर साउथ कोरिया को, जिसको पहले ऑलरेडी अमेरिका का सपोर्ट मिला हुआ, कभी अटैक करे और साउथ कोरिया अमेरिका की मदद से कोशिश करे कब्जा करने की इस रीजन में, तो अपने आप को तैयार रखना चाहता है वो इसके लिए। और एक और बात ये इंपॉर्टेंट है कि ऐसा खतरा North Korea पे है नहीं, लेकिन क्योंकि वहाँ पर एक मिलिट्री डिक्टेटरशिप है तो जो उनके लीडर है वो चाहते हैं कि जनता के बीच में उनका प्रभुत्व बना रहे, तो हमेशा एक सिक्योरिटी डायलेमा क्रिएट करते रहते हैं कि हमें खतरा है, हमें खतरा है, इसलिए वो ऐसा करते हैं। और वो कहते हैं ये वेपन्स जो है हमारी सेल्फ डिफेंस के लिए बड़ा ज़रूरी है। और उनका कहना था कि जैसे अभी आपकी न्यूक्लियर पावर सबमरीन यहाँ पर आई है और ये जो मिलिट्री एक्सरसाइज कर रहे हैं इसको लेकर ये ऐसा विरोध इनको दिख रहा था, इसलिए short term ballistic missiles fire कर रहे थे ताकि वो दोबारा अमेरिका इस रीजन में ना आए या ऐसा मिलिट्री एक्सरसाइज ना हो। और ये ज़रूरी भी है उनके हिसाब से क्योंकि उनकी देश की जनता को वो कंट्रोल करके रखना चाहते हैं। ठीक है, ये बातें होंगी इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री की। अब पॉइंट आता है क्या क्या न्यूज़ में लोकेशन थी। ये है नॉर्दर्न लिमिट लाइन जिसकी मैंने अभी बात करी, समुद्री इलाका, जो कोरिया का क्लेम है वो दूसरा है, और ये आपका डीमिलिटराइज जोन जो आपको दिख रहा है यहाँ पर, इधर साउथ कोरिया उधर North Korea, वो जो इलाके हैं वो रहा सॉक्शो, ये रहा यूलियंग आइलैंड। तो कहाँ पर है? येलो सी में है या वो सी ऑफ जापान में है या पैसिफिक ओशन में, ये चीज़ें आपसे पूछी जा सकती हैं। तो नॉर्दर्न लिमिट लाइन क्या होती है, किसकी मैरीटाइम बाउंड्री है, तो नॉर्थ और साउथ कोरिया की। Demilitarised zone DMZ around thirty eighth parallel कहाँ पर है, तो नॉर्थ और साउथ कोरिया के बीच में। और किस किस देश को यहाँ पर अमेरिका का न्यूक्लियर अम्ब्रेला के अंदर आप कह सकते हैं, तो वो साउथ कोरिया की बात की जाती है उसके अंदर। उसके बदले में पहली बार साउथ कोरिया ने भी कुछ मिसाइलें फायर करी हैं, क्योंकि उनका कहना है कि भाई ये हमारी टेरिटोरियल बाउंड्री पर अटैक है, वो कोशिश कर रहे हैं हमारे इलाकों पर कब्जा करने की, ऐसा उनका क्लेम है। और ये भी बात न्यूज़ में रह रही है कि कितनी दूरी तक बाउंड्री रहती है मैरीटाइम किसी देश की, तो वो होती है बारह नॉटिकल माइल्स तक, यानी आपके देश की सीमा जहाँ तक खत्म होती है, जैसे यहाँ तक आपकी लैंड बाउंड्री देश की खत्म होती है तो यहाँ से बारह नॉटिकल माइल तक जो भी समुद्री इलाका है वो आपका अपना टेरिटोरियल एरिया होता है, यानी आपके प्रभुत्व वाला क्षेत्र होता है वो। तो ये सारी चीज़ें न्यूज़ में थी, लेकिन इसका प्रभाव क्या हो सकता है और क्यों वो शॉर्ट रेंज मिसाइल्स ही यूज़ करते हैं? तो वो इसलिए करते हैं क्योंकि ऐसी न्यूज़ में थी, यूएस ने लगातार रिपोर्ट किया कि कोरिया ने बहुत सारी न्यूक्लियर वेपन्स दोबारा टेस्ट करने की कैपेसिटी बनाने वाले हैं, पाँच साल पहले उन्होंने टेस्ट किया था और वो सारी तैयारियां कर चुके हैं। इसलिए अमेरिका दिखाना चाहता है कि अगर वो कुछ ऐसा करें तो वो रिटेलिएट कर सकते हैं। वो कुछ ऐसा करते इससे पहले North Korea ने ही कोरिया के ऊपर मिसाइलें कुछ दाग दी हैं, अभी तक कुछ किसी को कोई लॉस ऑफ लाइफ तो देखा नहीं गया, पर ये पावर या फिर मसल फ्लेक्सिंग कह सकते हैं आप, जहाँ शक्ति प्रदर्शन का एक तरीका ये आप देख सकते हैं। फिर क्या इसका प्रभाव होगा? इसका प्रभाव ये होगा जो कोरियन पेनिनसुला है ये दोबारा न्यूक्लियराइज हो सकता है। जैसे हमने देखा कि जापान ने एक पैसिफिस्ट क्लॉज था उनके कॉन्स्टिट्यूशन में, यानी वो शांतिपूर्वक और शांति को फॉलो करते थे, कभी अपने वेपन्स न्यूक्लियर वेपन्स बनाए नहीं, कैपेसिटी थी जापान के पास भी, यूरेनियम भी था, लेकिन अब उन्होंने अपनी कॉन्स्टिट्यूशन में बदलाव किए हैं। साउथ कोरिया में सेवेंटी वन परसेंट लोगों का मानना था कि अपने न्यूक्लियर वेपन्स बना लेने चाहिए, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ने भी कुछ ऐसी बातें बोली थी कि साउथ कोरिया को सिक्योरिटी में बहुत पैसा अमेरिका खर्च कर रहा है, तो वहाँ जो पब्लिक मूड है अब चेंज हो जाएगा इसके बाद। और अभी तक प्रेसिडेंट ने भी, साउथ कोरिया के प्रेसिडेंट ने कहा था कि नहीं हम ऐसा नहीं करने वाले हैं, कोई वेपन डेवलप नहीं करेंगे, लेकिन ये अटैक जिसके बाद साउथ कोरिया को खतरा लग रहा है कि शायद North Korea कब्जा करने के लिए आ जाए और अगर अमेरिका हमारे सपोर्ट में नहीं आता है, जैसा यूक्रेन क्राइसिस में हुआ, तो मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यूक्रेन क्राइसिस में जैसे यूक्रेन के इलाकों पर कब्जा करता चला गया रशिया और अमेरिका ने हेल्प नहीं करी, वैसा ही एक खतरा अब जापान और साउथ कोरिया के ऊपर बनता दिख रहा है कि कल को अगर चाइना के सपोर्ट से North Korea अटैक करता है और साउथ कोरिया के कुछ इलाकों पर कब्जा कर लेता है, तो क्या अमेरिका उसकी मदद में आएगा? क्या जापान को मदद करने अमेरिका आएगा? तो उन्हें इस बात का खतरा और डर लगा हुआ है, इसीलिए इसकी वजह से हम दोबारा देख सकते हैं कि शायद वो अपने न्यूक्लियर वेपन्स बनाना स्टार्ट करें और एक न्यूक्लियराइजेशन ऑफ कोरियन पेनिनसुला हो सकता है। तो ये इसके इंप्लीकेशंस हो सकते हैं। हमने देखा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कौन कौन सी हैं, जगह कौन कौन सी है, उनकी लोकेशन क्या है। तो ये था ये वीडियो और देखने के लिए बहुत बहुत आपका धन्यवाद।